जय हिन दोस्तों स्वागत थे आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं प्रसिक्चत इसना तक सिक्चक भरती परिच्छा हिंदी के लिए प्रयक्टे सेट यहां पर 125 कॉस्चन है जहां पर आपके बहुत ही भात्तपूर कॉस्चन है वीडियो को लाइक करना ना भूलें आज कबने आपर फर्ष्ट कॉस्चन पूचा है तेरह भी सताब्दी के हिंदी गद्द का रूप उपलब्द है तो रूप उपलब्द है आपके लिए बताना है चार विकल्प आप कहां पर दिये गए हैं आंसर बनता है तो आप कमेंट में कैसे नहीं लिखी ए आपको इहां पर कॉस्चन नमबर दो में बताना है और दो का जो राइट आंसर विरज वासा गद में सर पर दो रचनाई लिखी है वह लिखी है गोरक पंतीनात कभी होने कॉस्चन नमबर तीन पूचा है खड़ी बोली हिंदी की एक उप भासा है करते योग में कशन कीजिए तो question no. 4 का right answer होगा आपका विकल्प No. C, का खा एक कंट यह हैं आपका विकल्प No. C आपका इहां पर सही answer होगा प्रियम की भासा सब्द रहे थे एकतन है प्रियम की भासा सब्द रहे थे एकतन किसका हे बताए question no. 5 का आपका right answer क्या होगा इसाल नमबर पांच है विकल्प नमबर डी राइट आंसर है सरदार पूंज सेंग जी का एकतन है क्वाश्चन नमबर छे पूंचा है सूची एक को सूची दो से सुमिलित कीजिए कूट की सहाइता से क्वाश्चन नमबर छे पूंचा है देखे पूंचा है क्या पूंचा है देखें परूस बलनों की अध्यक्ता योक्तिकाब रचिना जैसे सुनकर मन में तीब्र बेग या उबंग का भाव उठे उस बाक में गुण होगा कौन सा उस बाक में गुण होगा पिरसाद या सूकमार्य या फिर गुण या मादवर गुण या ओज गुण तो इसमें आपके जैसे गुण बताने तो साथ का राइट आंसर है डी यानि कि समे ओज गुण होगा क्वस्चन नंबर आठ आपसे यहां पर क्या पोंचा है Q8 आपसे आपर पूँचा है हिंदी के दुबेदी उग का नाम करण इनमें से किस के नाम पर हुआ है तो हिंदी के दुबेदी उग का जो नाम करण हुआ है वाई किस के नाम पर हुआ है तो Q8 का राइट आंसर है महावीर परसाद दूबेदी विकल्प number D आपका साई आंसर है Question number 9 है नमें से कौन सा एक सब्दे कमल का पर्याबाची नहीं है नहीं पूँचा है आपसे तो कमल का पर्याबाची नहीं है कौन सा नहीं है तो 9 का right answer है आपका B यानि की उद्विज आपका इहां पर साई आंसर होगा question number 10 पूँचा है निमने लिखित में से एक कभी बीर रस के कभी के रूप में प्रिसद्ध है तो बीर रस के कभी के रूप में कौन प्रिसद्ध है यह आपको यहाँ पर बताना है question number 10 है और 10 का right answer है विकल्प number C स्याम नारन पांडे राइट answer है द्रस्ती काभी केंदे को देखा जा सके नाटक रहताईüyor को उपरुक्त में से किसी को नहीं तो द्रस्ती काभी किसे कहती है तो आपका right answer है यहाँ पर विकल्प number आपका क्या हो गा right answer तो यहाँ पर आपका सही answer है question number 11 का आपका है आपर जो सही answer है वह है विकल्प number B आने की नाटक होगा यहाँ पर सही answer नाटक आपका सही answer है question number है आपका यहाँ पर 12 निमने सब्दों में मात्र एक सब्द सुद्ध है उसे छिन्नित कीजिए बैस सब्द आपके लिए बताने है question number 12 में कौन सा सब्द यहाँ पर सुद्ध है तो आपका right answer प्रदर्शनी प्रदर्शनी इस पर का लिखते हैं यह सुद्ध सब्द है आपका दच्छन में वेक्सेते दक्तिनी हिंदी गद्ध का प्रमालिक रूप प्राप्थ होता है कप प्राप्थ होता है यह आपको बताना है तो question number 13 है महत्तपूर्ण है और आपका सही answer है B यानिकी सन अठारा सन पंदरा सो असी इस बी के आसपास के गद्ध में यह जो है दक्कनी हिंदी गद्ध का प्रमालिक रूप राप्थ होता है प्रिछेत्र सब्द है यह देशा जह विदेशी यह तदभाव तच्सम है तो 14 का जो सही answer है आपका वहोगा राइट answer तच्सम यानिकी विकल्प नमबर D आपका सही answer है question number 15 पूँचा सिंगार रस्मंडन ग्रंत के लेखक है तो इस ग्रंत के लेखक कौन है तो question number है आपका पंद्रह और पंद्रह का सही answer है विकल्प नमबर C आनिकी गोसाई बिठलनात आदुनेक काल को आचा रामचन सुकल ने कहा है क्या कहा है question number 16 में बताना है तो आपका सही answer होगा आदुनेक काल को आचा रामचन सुकल जी ने कहा है गद्दकाल विकल्प नमबर B आपका यहाँ पर right answer है question number 17 पूँचा है क्या भूलूं क्या याद करूं किस से की आत्म कता का एक खंड है तो 17 का answer बताना है तो 17 का right answer विकल्प नमबर D आनि की हरी बंसर आए बच्चन question number 18 क्या पूँचा है इन में से एक रचना कभी रामधारी सेंग दिनकर की नहीं है नहीं पूँचा है तो कौन सी नहीं है रामधारी सेंग दिनकर जी की रचना question number 18 है और आपका सही answer क्या हो का महत्पूण question है और गीत बहग आपका सही answer विकल्प नमबर D right answer है यहाँ पर है सूची एक को सूची दो से सुमिलित करना है तो यहाँ पर सुमिलित कर देते हैं 19 का right answer यहाँ पर बताना है तो देखिए A आपका यहाँ पर कूट दियेगा है तो B आपका यहाँ पर सही answer होगा पहले का हो जाएगा चार कुत्ता कुत्ते यह जो है बहु बचन हो जाएगा दूसरे का गधे यह भी बहु बचन में आएगा तीसरे का आपका तीसरा हो जाएगा सेनीक एक बचन में आ जाएगा कन्या कन्या जो है एक बचन में आ जाएगा अंगला question क्या है तो यहाँ पर देख लेते हैं पूट के पाउ पालने में ही दिखाई दे जाते हैं का अर्थ आपको यहाँ पर बताना है question number आपका 20 है और आपका इहां पर सही आंसर है, क्या है राइट आंसर पूत के पाँप आलने में ही दिखाई दे जाते हैं, इसका अर्थोगा स्रेष्ट ताकि लक्षण बल्लवस्ता से ही जाहर होनी लगते हैं, तो विकल्प नंबर C आपका इहां पर सही आंसर है, हिंदी में निवंद लेख इस का पूँचा है, तो 22 Question पूँचा है, देखे, खलील जिब्रान की रचिना, इस विकल्प नंबर C आपका इहां पर सही आंसर होगा, राहुल सांक्रेतन का बच्पन का असली नाम था क्या नाम था इनका राइट आंसर बताना है 23 का राइट आंसर क्या होगा यह आपकी चार विकल्ब दे गए है 23 का राइट आंसर है कियदार पांडे कियदार पांडे यानिकी विकल्ब नमबर C आपका यहां पर सही answer है question number 24 है नमलिकित में से कौन सा एक योग में सही है योग में बहे बताना है 24 में कौन सा योग में यहां पर सही है तो 24 का right answer आपका होगा यहां पर बिरजवासा पश्चमी हिंदी यह जो योग में हैं सही अभिकल number D आपका right answer होगा answer है उसको कहा जाता है क्या कहा जाता है सौरठा आपका सही answer होगा question number 26 से देखिए जिसको ना निज गौरव तथा निज देश का अभिमान है बह नर नहीं नर पसू निरा है और मिर्तक समान है यह पंतियां जो हैं किस कभी द्वारा लिखित है question number 26 बताना है तो यह पंतियां जो हैं लिखे थे किस के द्वारा में अथली सरण गुप्त तो विकल्प number D आपका यहां पर सही answer है question number 27 है इनमेंसे एक सब्द सकती नहीं है सकती नहीं है ब्यंजना मुद्रा अभिदा लख्षणा तो 27 का आपका जो सही answer है भै विकल्प number C आनिकी मुद्रा आपका सही answer होगा question number 28 क्या है रामचरित मानस की रशिना हुई तो question number 28 का सही answer बताईए question number 28 है रामचरित मानस की जो रशिना हुई विक्रम संबद 1631 बिलकुल चाही विकल्प number D right answer 27 का 27 का आपका यहां पर C right answer होगा विक्रम संबद 1549 में आपका 28 का 28 का आपका D ही होगा right answer 1631 ही आपका यहां पर सही answer है 28 का D question number 29 क्या पूँचा है तो 29 का सही answer बताना है सभी लोगों के लिए पहले भयो पूत ना पीछे भई भई माई बरसे कंबल भीजे पानी कभीर की इन कावे पंतियों को 90 में से कौन सा नाम दिया जा सकता है बताए 29 का answer बताना है तो 29 का right answer है आपका C उलट 1 C आपका यहां पर right answer होगा रीति काल में जन्म लेने वाले बीरस के कभी कौन है कभी पदमाकर है कभी भूसन है कभी चिंतामणी कभी केसबदास है तो आपका 30 का right answer है रीति काल में जन्म लेने वाले कभी भूसन है बिल्कुल सही विकल्प नमबर C right answer है question number 31 क्या पूँचा है हिंदी सायत के भक्ति काल को कहा जाता है हिंदी सायत में जो भक्ति काल है हिसको क्या कहा जाता है 31 का right answer है क्या है right answer 31 का बिल्कुल सही right answer है आपका विकल्प नमबर C आनी की स्टोन रख question number आपका 32 पूँचा है प्रीयोग बाद का समय है तो प्रीयोग बाद का समय कब से कब तक माना जाता है question number 32 में आपको बताना है तो 32 का राइट आंसर है विकल्प नमबर सी सन 1943 से इसवी से सन 1953 आपका राइट आंसर होगा Question number 33 पूँचा है जो पहले कभी ना हुआ हो उसे कहा जाएगा अपूर्व आश्चीयर जनेक अदुतिय अभूत पूर्व तो 33 का राइट आंसर है विकल्प नमबर डी अभूत पूर्व आपका सही आंसर है जिम्ण में आसे कौन सा वाग के सुद्ध नहीं है सुद्ध नहीं पूँचा है आपसे तो 34 का राइट आंसर है अनिये को लोग दोड़ पड़े ये वाग के सुद्ध नहीं है नमबर भी राइट आंसर है कौशन नमबर 35 है हिंदी सायति के किस काल को सिंगार काल कहा गया है तो सिंगार काल कहा गया हिंदी साहितिकाव है कौन सा काल है 35 का राइट आंसर बताना है राइट आंसर होगा रीतिकाल रीतिकाल को सिंगार काल कहा गया है बिल्कुल सही मेला आचल उपन्यासे ये तो सभी के लिए आना चाहिए बहुती महत्वण कॉस्चन है मेला आचल है उपन्यास है किस पिरकार का है तो 36 का आपका राइट आंसर डी यानिकि आंचले को पन्यास माना जाता है मेला आचल निम ने लिखेते पत्रिका में कौन सी E एक का परकासन भारतेंदू यग में हुआ है मदूकर कादंबिनी साहित भासकर आनन्द कादंबिनी तो भै कौन सी पत्रिका जिसका परकासन भारतेंदू यग में हुआ है 37 काप का राइट आंसर होगा डी यानिकी आनंद का दम्बिनी कॉस्चन नमबर है आपका यहां पर 38 कापव का कौन सा रूप या परकार जिसके छंदों में अर्थ की दरश्टी से पूर्भा पर संबंद का निरवाह नहीं होता 38 का आंसर आपको बताना है तो बिल्कुल सही आंसर है विकल्प नंबर C मुक्तब का आपका राइट आंसर है कॉस्चन नमबर 49 पूछा है निर्वने लिकित में ऐसे कौन सा अर्थलंकार है सिलेश, यमक, रूपक, अनुपरास तो 49 का आपका जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर 49 का बी आनिकी रूपक रूपक आपका राइट आंसर है कॉस्चन नमबर 40 है भारत में इनमें से एक भासा परिवार की भासाएं परिचलित नहीं है भारत में इनमें से एक भासा परिवार की भासाएं परिचलित नहीं है तो 40 का आपका जो सही आंसर है वह आपका यानि की एक आप छरी भासा परिवार विकल्प नमबर C राइट आंसर होगा 40 का 41 वा question है निमलिकित में से एक ललित निवंदकार नहीं है तो कौन नहीं है तो 41 का आंसर बताना है तो आपका right answer है यहाँ पर विकल्प नंबर D यानि की भारत भूसन आपका यहाँ पर सही answer है विकल्प नंबर D आपका सही answer है बिल्कुल सही question नंबर 42 आपसे पूचा है फनिस इसलिए पिरसित हैं यह आपको बताना है 42 का answer बताना है क्या होगा यहाँ पर right answer फनिस्वन नाथ रहनु पिरसित हैं तो 42 का सही answer है आंचलिक कताकार के रूप में आपका सही answer है रस के मूल कारण होते हैं तो बिभाव, इस्थाइभाव, संचारिभाव या अनुभाव तो 43 का right answer है C यानि की स्थाइभाव, इस्थाइभाव आपका सही answer है, question number 44 सांतरस का स्थाइभाव क्या है जुगपसा, रती, निर्वेद या दया, 44 का B right answer होगा निर्वेद यानि की विकल्प नमबर B आपका यहाँ पर सही answer है, question number 45 है नमलिकित में से एक कहानी जैसंकर परसा सही answer है, बिल्कुल सही, तीसरी कसम right answer है, question number 46 पूचा है आपसे कि कभी पंत के काववे के किरमिक विकास में कौन सा एक सौपान सही नहीं है, बहुत सौपान बताना है जो सही नहीं है, बताए, question number 46 और right answer है आपका राष्टबादी, बिल्कुल सही, यह सौपान आपका सही नहीं है, question number, आपका 47 यहाँ पर क्या पूचा है, प्रिये प्रवास की नाई का राधा है, यह क्या है, यह आपको बताने है, 47 में, क्या होगा 47 का right answer, प्रिये प्रवास की नाई का राधा है, तो 47 का right answer होगा, प्रगती सील समान्ज से भी नाई का, विकल्प नमबर C, आपक हुँ चलांट नहीं है किसकी काव पंती है तो मैं कौन धो पार्टी पड़ेंगो लगा मन ले वू मैं देहूं छटांक नहीं जो काव पंती है यह किस उसकी है तो आपके लिए बताना है 48 का आपका राइट आंसर है C कभी घनानंद आपका सई आंसर है इनमें से एक नाटक मोहनराकिस द्वारा लिखित नहीं है नहीं पूछा है कौन सा नहीं है यह आपको बताना है पंच बती सब्द में समास है यह महत्पूल कौस्चन है पंच बती कई बार पूछा जाचो का सरल कौस्चन है पंच बती में समास बताना है दिगू आपका सही आंसर होगा दिगू समास आपका सही आंसर है पाबक सब्द की संदी होगी तो पाबक का संदी विच्चित यहाँ पर बताना है question number bound है और आपका सही answer है bound का विकल्प नंबर यहांपर C right answer पौधन आ उक बרाबर पाभक आपका सही answer है आध गुणों है सूत्र है तो दिरग गुणों का गुण संदी का दिरग संदी का या ओज गुण کا सूत्र है किसका सूत्र है तो आपका 35 का C right answer है गुण संदी का विकल्प नमबर C right answer Question number आपका यहाँ पर चंगण पूचा है हरे धन रव में संदी कौन सी होगी हरे धन रव में संदी बताना है तो चंगण का आपका सही आंसर है C पूर्व रूप संदी आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही 35 तो 55 अंसर आपका B यानि कि अच्टी समास प्र्वत्य सब्द में प्रत्य है Each कौन सा प्रत्य है इसमें आपके लिफ बताना है। आपको इहां पर 56 आपका तू प्रत्य है त्युक्ड सत्वर नंबर आपका सिसंट्धाश un है कारक चिन्ने से का प्रियोग होता है कारक चिन्ने से द्वारा का प्रियोग होता है आपको बताना है किसका आपका यहाँ पर संताउन है महत्तुपुन है और आपका यहां पर सी राइट आंसर कर्म कारक तृती विभक्ति की रूप में इसका प्रियोग होता है कारक चिन्न का बिल्कुल सही कोस्चन नमबर है आपका अंठाउन त्याग पत्र उपन्यास के लेकक कोन है विसंभर उपन जयन है या विसंभर सर्मा कोसिक मनुबंडारी है अंठाउन का इन पर 152 नमबर आपका इहां पर सी राइट आन्सर होगा अंठाउन का 69 वा question क्या पूँचा है हिंदी का पहला उपन्या सुईकार क्या गया है गोदान परिक्षा गुरू कंकाल या भिकार नी तो question number 69 का सही answer है आपका परिक्षा गुरू परिक्षा गुरू बिल्कुल सही राइट आंसर बता है, रानी केतकी की कहानी का एक अन्य नाम है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, साट का विकल्प नमबर यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर, तो उदय भानुचरित आपका साट का विकल्प नमबर सी यहाँ पर सही आंसर है नम्नमय से यह कहानी का तत्व नहीं है देखें नहीं पूंचा आपसे कहानी का तत्व नहीं है तो कथानक जिग्यासा पात्र या संक्लन त्रय तो एक सट का आपका जो सही आंसर है वहें आपका विकल्प नमबर डी यानि की संक्लन त्रय जो है यह कहानी का तत्व न आते असंगती you, बासट का आपका जो सही आंसर है यहाँ पर ब्रोद हभास, आपका सही आंसर होगा Question 73 है हात ना हिलना महाब्रे का रथ बताने है country आ यहाबरा है और इस अहे आपका चौर्षियन आपकर Question नमबर 63 का भी एयांकी क्या होगा अकर्वलन्य हो जाना तो विकल्प नमबर आपका यहाँ पर भी सही आंसर है Q64 पूचा है कि निमने लिखित में से एक रचिना कालिदास की नहीं है नहीं कौन सी नहीं है यहाँ पर बताएए वेगदूतम, रगुबंसम, अभिग्यान सकुंतलम या दसकुमार चरित Q64 है, दसकुमार चरित यह जो है आपका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नमबर D आपका सही आंसर है यह कालिदास जी की रचिना नहीं है कामाईनी महाकाप में सरगों की संख्या है यह question तो कई बार पूँचा गया है सरगों की संख्या है कामाईनी में तो महत्वपूर्ण कॉस्चन है यह आपका सही आंसर होगा यहाँ पर 65 का विकल्प नमबर B यानिकी 15 है बिल्कुल सही कॉस्चन नमबर है 66 की कुलदी पे कायर हो सकता है किन्तो मैं कायर नहीं हूँ मेरे जीते जी बच्चे और उसकी मा का कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है यह जो कथन पूँचा है यह कथन किसका है और यह कथन किसका है यह आपके चार विकल्प दे गए है और आपका यहाँ पर सही आंसर होगा कर्म नासा की हार की पात्र वuineवा पांड़े का ही कथन है वैरव पांडवे जो हैं वैरव पांडे। कर्मनासा की हार की पात्र मानें जाते हो लिएक का ये कथन है कॉस्चिन नमबर आपका 66 पूँचा है कि विद्वा सब्द में धो का अर्थ है विद्वा सब्द में धो का अर्थ क्या होगा कॉस्चिन नमबर है आपका यहां पर 66 और राइट आंसर है सी यानि कि पति आपका यहां पर सही आंसर होगा पति कॉस्चिन नमबर 68 हरी सब्द का सब्तिमी विवक्ति बहु बचन में रूप होगा देखिए सब्तिमी विवक्ति में पूंचा है और बहु बचन में क्या रूप होगा Q68 है और आपका सही आंसर हरी सू हरी सू इसका जो है सब्तिमी विवक्ति बहु बचन में रूप होगा गच्छन्तू सब्द है Q89 Q89 का आपका सही आंसर होगा लोट लकार प्रथम प्रोस बहुवचन का रूप है Q70 क्या पूँचा है इनमें से एक लोकोक्ती है Q70 में बताना है कौन सी लोकोक्ती है यहाँ पर तो आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर अंदे की लाठी इद का चांद एक आँख से देखना नो दिन चली अडाई कोस 70 का आपका सही आंसर है एक लोकोक्ती है तो 70 का डी राइट आंसर है नो दिन चली अडाई कोस यह जो है लोकोक्ती है Q71 पूँचा है आपसे यहाँ पर जमने लिखेते हैं रीती कालेन कभियों मैंसे किसने लक्षन गिरंतों का निर्माड किया है लक्षन गिरंतों का जो निर्माड किया है वह किसने किया है 71 का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नमबर B आनि की केसवदास आपका सही आंसर होगा रामचरित मानस की अंत्यम कांड का नम बताना है Q72 में अंत्यम कांड कौन सा है रामचरित मानस में चार विकल्प आपकी आपर दिये गए हैं और 72 का सही आंसर है आपका विकल्प नमबर D आनि की उत्तर कांड जो है अंत्यम कांड माना जाता है बिरजभासा का विकास नांगरेक अब्रंस से सौरसैनी अब्रंस से अबटे से या मागदी अब्रंस से किस से हुआ है बिरजभासा का विकास तो तेहतर का आपका जो सही आंसर है विकल्प नमबर बी सौरसैनी अब्रंस से इसका विकास हुआ है कौस्चन नम्बर 44 है नमने लिखितमें से एक हिंदी के एतिहासिक उपन्यासकार है एतिहासिक उपन्यासकार कौन है? चोधतर का राइट आंसर बताना है यह तिहासे को पन्यासकार पूंचा है तो ब्रंदा बन लाल बरमा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर जो सी दिया है बैए आपका सही आंशर होगा यहाँ पर कॉस्चन नमर पचैत्तर आपसे पूंचा है धर्मे के धन को पेरों तले कुचल डाला यह कथन है किसका कथन है धर्म के धन को पेरों तले को चल डाला एक कथन बताना है किसका है तो 75 का आपका सही आंसर है B आनिकी मुंसी प्रियमचंद मुंसी प्रियमचंद जी जो है इनका एक कथन पूँचा है जैनेंदर है जैनेंदर क्या है यह आपको बताना है 76 में जैनेंदर क्या है तो 76 का राइट आंसर है आपका यहाँ पर मनो विसलेशन बादी उपन्यास कार तुबिकल्प नंबर C आपका यहाँ पर सही आंसर होगा Q77 पूंचा है आपसे यहाँ पर कि निमने लिखेत में ऐसे एक निबंद लेखक नहीं है द्वारी का पर साथ में आचार हजारी पर साथ दुबेदी बाल मुकंद गुपते Q77 का आपका राइट आंसर है द्वारी का पर साथ में यह जो ए निमन लेखक नहीं माने जाती है तो विकल्प नंबर B आपका सही आंसर है हिंदी साहित कारों में राजा दुए की नाम से जाने जाते हैं कौन जाने जाते हैं राजा दुए की नाम से तो 78 का आपका जो सही आंसर है बहें आपका राइट आंसर 78 का विकल्प नंबर आपका C राइट आंसर होगा यानि की राजा लक्षमन से हैं सेवपरसा सेतारी हिंद और राजा लक्षमन से हैं यह जो है राजा दोय की नाम से जाने जाते हैं चंद्रकांता संतती उपन्यास के लेखक कौन है? Q2 है आपका 89 और 89 का सही आंसर है आपका विकल्प नमबर यहाँ पर C यह जो हैं चंद्रकांता संतती उपन्यास के लेखक हैं हिंदी के स्रेष्ट ब्यंगकार माने जाते हैं Q8 में बताना है कौन माने जाते हैं हिंदी के स्रेष्ट ब्यंगकार? तो 80 का सही आंसर है आपका विकल्प नमबर C हरी संकर परसाई हरी संकर परसाई आपका सही आंसर है यहाँ पर रसों के संचारी भाव की संक्या है रसों के जो संचारी भाव होते हैं इनकी संक्या 32, 33, 33 तो 88 का आपका सही आंसर है विकल्प नंबर C राइट आंसर है यानकी 33 यहाँ पर कौशन नंबर 34 पूँचा है बक्र तो आचार कुंतक यानि की विकल्प नंबर भी आपका सही आंसर होगा कुंतक आपका राइट आंसर है question number 83 देख लेते हैं पूंचा गया है कारक की दरश्टी से सुद्ध बाग का यहां पर चैन करना है कारक की दरश्टी से पूंचा है तो आपका 83 का सही आंसर विकल्प नंबर सी उसने एक फल तोड़ा यह जो है कारक की दरश्टी से सुद्ध बाग के होगा question number 84 पूंचा है निम्न में ऐसे एक सब्द जो है बरतनी की दरश्टी से असुद्ध है यानि की सही सब्द नहीं है तो बहे कौन सा सब्द बताइए असुद्ध सब्द का चन करना है तो 84 का आपका बी राइट आंसर होगा कवित्त्री बी आपका सही आंसर है कवित्त्री आपका सही आंसर होगा question number 85 है निम्न लिखे सब्दों में से एक में उपसर्ग का प्रियोग नहीं हुआ है उसे चिन्नित कीजे बहे कौन सा सब्द है जिसमें उपसर्ग का प्रियोग नहीं हुआ है तो 85 का सही आंसर है C यानि की उपमा आपका सही आंसर है किस सब्द में उपसर्ग नहीं है नहीं है उपसर्ग नहीं है तो 86 का आंसर है आपका यहां पर D यानि की अपराद D आपका यहां पर सही आंसर है question number 87 क्या पूंचा है देखें लोर कहा या लोर कथा किस काब्ब का दूसरा नाम जो है मान लिया गया है लोर कथा या लोर कथा किस काब्ब का दूसरा नाम मान लिया गया है तो आपका यहां पर 87 का जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर एक यानिकी चंदायन चंदायन आपका यहाँ पर सही आंसर है हरीदासी संप्रदाय का दूसरा नाम क्या है रादा बल्ला संप्रदाय या सकी संप्रदाय चेतने संप्रदाय या गौणी संप्रदाय 88 का राइट आंसर बताने हरीदासी संप्रदाय का दूसरा नाम है सकी संप्रदाय Q89 है चर्या पदों की रचनाकार कौन है तो 89 का आपका सही आंसर होगा चर्या पदों की रचनाकार पूँचा है तो 89 का आपका सही आंसर है उत्तर प्रिय दर्सी किस विधा की रचना है Q90 है उत्तर प्रिय दर्सी किस विधा की रचना है तो आपका right answer है यहाँ पर नाटक, नाटक आपका सही answer है, बिलकुल सही, मैं रूपक हूँ दबी हुई दूब का, एह पंती किसकी है, मैं रूपक हूँ दबी हुई दूब का, तो एह पंती बताना है, तो आपका यहाँ पर 91 का जो right answer है, वैं है आपका यहाँ पर नांगर ज इस कलता की रचिनाकार कौन है, question number आपका यहाँ पर 92 है, right answer होगा, आपका यहाँ पर 92 का, इस कलता की रचिनाकार पूँचा है, तो आपका right answer है घनानन्द, यानि की विकल्प number D, right answer होगा, question number 93 पूँचा है, कौन सी बोली, पूर्वी हिंदी की नहीं है, 93 का answer बताइए, तो कौन सी बोली पूर्वी हिंदी की नहीं है, तो आपका यहाँ पर 93 का एक ब्रिजवासा आपका यहाँ पर सही answer होगा, ब्रिजवासा आपका यहाँ पर सही answer है, बिलकुल सही, question number 94 पूँचा है, यहाँ पर आपसे, बुंदेली किस बोली की उप बोली है, तो 94 का आपका यहाँ पर सही answer है, आपका यहाँ पर अबिदी, माटी की मूर्तों की रचनाकार है, माटी की मूर्ते की रचनाकार कौन है, 95 का answer बताना है, और 95 का आपका सही answer, राम ब्रक्ष ब्यानिपूरी, बिलकुल सही, राम ब्रक्ष ब्यानिपूरी आपका सही answer है, कल आरंबेक उपनाम है उपनाम है कलाधार तो क्सका उपनाम है तो 96 राइट आंसर है जैशंकर प्रसाद यानि की विकल्ब नमबर ची राइट आंसर है इन Such Allied कहानी विभाजन पर आधारेत नहीं हैrau बिभाजन पर आधारेत नहीं पूंचा है आप से तो आपको ह हम पर 97 का तो 95 का आपका जो सही आन्सर है तो आपका विकल्प नम्बर C यानि की सम्कालिन भारत्री साहित। सम्कालिन भारत्री साहित आपका सही आन्सर है रसों की संख्या 8 किसने मानी। तो सौक राइट आंसर है, अम्रित लाल नांगर आपका यहां पर सही आंसर है, नूर मुहम्मद किस साका की कभी है, कौस्चन नमबर 101 है, राइट आंसर है आपका प्रेमास्तरी आपका सही आंसर होगा, पानी गयना उबरे मुक्तमान स्चून जो है, इसमें कौन सा अलंकार ह यह आपको अलंकार बताना है, 102 में, अलंकार है, भूत इसल क्वेशन है, यहां पर आपका सही आंसर क्या होगा, सिलेस आपका सही आंसर, आचार संकुक ने किस बाद की स्थापना की है, तो तीन का राइट आंसर है, अनूमितिवाद यान की विकल्प नमबर, यह आपका य इस्थाई भाव है कॉस्ट्य नमबर 104 का राइट आंसर है विकल्प नमबर यान की भीवात से आपका राइट आंसर है रीती को काब्वे का सुभाव किसने माना है चिंतामणी भिकारीदास की सब्दास या फिर विस्वनात परसाद रीती को काप्ड का सभाव माना है तो 105 का राइट आंसर है किसने माना है की सब्दास आपका भी राइट आंसर यहाँ पर है निराला किस पत्रिका की संपादन से संबंदित थे तो यह बताना है सरस्वती, चांद, माधुरी या मतबाला तो 106 का राइट आंसर है आपका मतबाला वीसल देवरासो की रचिनाकार कौन है वीसल देवरासो की रचिनाकार पूँचा है कॉस्चन नमबर 7 में और 7 का राइट आंसर होगा विशल दिव रासु नर्पति नाल्य यानि की विकल्प नंबर आपका C यहां पर राइट आंसर है 107 का C राइट आंसर है 108 है भक्तमाल किसकी रचिना है question number 108 है right answer क्या होगा भक्तमाल किसकी रचना है तो आपका right answer है ना भादास ना भादास आपका सही answer है बिल्कुल सही question number आपका 109 पूंचा है ख़ली बोली का पहला महाका पे कौन सा है कामायनी साकेत प्रिये प्रबास या लोकायतन तो 109 का right answer है B यानिकी प्रिये प्रबास आपका यहाँ पर सही answer होगा बिल्कुल सही question number 110 पूंचा है तो विकल्प number D आपका सही answer है पुनर नमा उपन्यास का रचेता कौन है question number 111 सभी लोग वीडियो को लाइक अवसे करते जाएं जन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं क्या है और 111 का आपका E right answer है हजारी पर साथ दुबेदी question number 112 है भारती ज्यानपीट प्रोषकार किस रचना पर मिला है भारती ज्यानपीट प्रोषकार मिला है कौन सी रचना पर अंधायोग औरवसी परती परीकता आसाड का एक दिन 112 का राइट आंसर है C, यानी कि औरवासी रामधारी सेंधन कर, इनको जो है इस पर भारतिक ज्यानपीट प्रोशकार मिला था, चाक उपन्यास के लेखक कौन है? चोप, चाक उपन्यास है और इसके लेखक कौन है? तो 113 का राइट आंसर होगा, आपका यह आंसर है तो 14 का आपका D right answer है यहानिकी नागरोगुण आपका इहां पर सही आंसर है पंदरवाई question है रात में harmonium किस विधा की रचना है यह कहानी है उपन्यास नाटक है कभीता है एक 115 का CB eternus यानि की कभिता है बिलकुल सही यहां पर 116 पुँचा है इनमें से कौन सा उपन्यास दलत जीवन पर केंद रहे थे उपन्यास बताना और तो 116 का सही आंसर है उपन्यास परिस्ष्ट ये जो है दलत जीवन पर केंद रहे थे 119 से फलेस बेक की सेली का प्रियोग हिंदी की किस कहानी में पहली बार किया गया था तो फिलेस बेक सेली का प्रियोग हिंदी किया गया था किस कहानी में पहली बार किया था तो ताई 11 बर्स का समय उसने कहा था प्राश्चित तो आपका 117 कराइट आंसर है उसने कहा था Q18. हिंदी साहित अकादमी की प्रतम अध्यक्स थे तो साहित अकादमी की प्रतम अध्यक्स पूँचा है 118 में तो आपका सही आंसर है 118 का B यानिकी जवाहलाल निहरू Q19. पूँचा है नई कभीता पत्रिकल का प्रकासन कब हुआ है मात्पूर्ण क्वास्चन है कई बार एक क्वास्चन पूशा गया है 119 वा क्वास्चन और आपका सही आंसर है D यानिकी सिवराम कारंत आपका सही आंसर है और 118 का सही आंसर होगा आपका भी होगा जवाहललाल निवरू इसका सही आंसर है नई कवीता पत्रिका का परकासन आरंब हुआ तो 119 का आपका डी राइट आंसर है यानिकी 1954 में question number 120 है gold smith की कृति है trailer का अनुबाद किस ने किया है तो trailer का जो अनुबाद किया है वह किस ने किया है तो 120 का राइट आंसर है C. श्रीधर पाठक आपका सही आंसर है question number 121 पूंचा है आपसे यहाँ पर क्या पूंचा है देख लेते हैं देव नांगरी लिपी में प्रारंभिक सुधार करता इनमें असे थे प्रारंभिक सुधार करता पूंचा है देव नांगरी लिपी में तो आपका यहाँ पर सही आंसर है 121 का विकल्प नमबर B महादेव गोबिंद रानाडे आपका सही आंसर है निमने लिकेत बेदों में एक अतिस योक्ती अलंकार पिरकार नहीं है यह आपको बताना है निमने लिकेत बेदों में एक अतिस योक्ती अलंकार का पिरकार नहीं है तो 122 कराइट आंसर है आपका C यानि कि क्या होगा राइट आंसर अवेद कास योक्ति आपका राइट आंसर है विकल नंबर C आपका यहाँ पर सही आंसर होगा Question number 123 क्या पूँचा है देख लेते हैं यहाँ पर पूँचा है Question number 123 जो तुम हार अनुसासन पाओ कंदुक यो ब्रह्मन उठाओ कांचो घट साम डारो फोरी करहूं मेरू मूलक जिमितोरी अपरक्त जो पंत्या है में काब गुण है तो कौन सा काब गुण है तो 123 का राइट आंसर है ओज आपका सही आंसर होगा 124 चंदों के संदर में गणों क कि कितने भेद हैं तो गणों के भेद पूचा है तो 124 का वी रैट आंसर है यानि कि 8 आपका सही आंसर है महाभोझ उपन्यास की रचिनाकार कौन है 125 वा कौश्च्चन पूच्च्चा है और महाभोझ व॥ ही महत्तुपूंट में जरू बताएं अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दवाएं, ओल पर किलिक करें, ताकि ओल वीडियो की जानकारी आप किया तक पहुंचे, इतने मैं से आपकी कितने कॉस्चिन सही बने हैं, एक कमेंट में जरू बताना हैं, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, सभ किले ये एंद।